अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's Kitchen. आप सब कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सबके साथ Mutton Kofta Curry की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही मज़ेदार का Kofta Curry बनकर तैयार होता है। अगर आप इस रेसिपी को फर्स्ट टाइम भी ट्राई करेंगे, आपका Mutton Kofta Curry बहुत ही लाजवाब बनेगा। तो फ्रेंड्स, अगर आज की Mutton Kofta Curry की रेसिपी आप लोगों को पसंद आए, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए जल्दी से इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। Mutton Kofta Curry बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है half kg करीब मटन कीमा। पानी से साफ़ करने के बाद मैंने उसे एक छलनी पर रखा था, जितना एक्स्ट्रा पानी था वो निकल चुका है। आप देख सकते हैं हमारा कीमा बिल्कुल ड्राई है। तो इस तरह से आपको पहले कीमा तैयार कर लेना है। तो अब मैं यहाँ पर डाल लेती हूँ एक छोटी चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट। इसी के साथ मैं यहाँ पर एक बड़ी प्याज को मैंने बारीक काट कर उसे फ्राई कर लिया है। आप देख सकते हैं फ्राई करने के बाद उसे मैंने पेस्ट कर लिया है। हमें रफली उसे पेस्ट करना है, यानी दरदरा सा पेस्ट करना है, हमें उसका फाइन पेस्ट नहीं करना है। तो उस पेस्ट से मैं एक चम्मच के करीब यहाँ पर डाल लेती हूँ। बाकी का हम मसाले बनाते वक्त इस्तेमाल करेंगे। अब मैं यहाँ पर half cup के करीब हरे धनिया को बारीक काट कर डालूँगी। इसी के साथ तीन से चार हरी मिर्च को भी हमें बारीक काट कर डाल लेना है। अब मैं यहाँ पर डाल लेती हूँ आधी छोटी चम्मच के करीब हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच के करीब Garam masala powder. इसी के साथ मैं यहाँ पर एक छोटी चम्मच के करीब नमक भी डाल लेती हूँ। नमक हम बाद में भी मसाले में इस्तेमाल करेंगे, तो उसके हिसाब से मैं यहाँ पर एक छोटी चम्मच के करीब नमक डाल लेती हूँ। सबसे आखिर में हमें यहाँ पर दो चम्मच के करीब भुना हुआ बेसन का पाउडर हमें डाल लेना है, यानी बेसन डाल लेना है। ये क्या है ना, बेसन डालने से हमारा कीमा जो है अच्छी तरह से बाइंडिंग हो पाएगा। तो अब मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ। कीमा बनाते वक्त आप उसमें थोड़ा सा फैट यानी चर्बी ऐड कर लें, अगर नहीं तो आप यहाँ पर दो चम्मच के करीब बटर ऐड कर सकते हैं। मैंने कीमे को बनाते वक्त उसमें थोड़ा सा फैट ऐड किया है। तो देखिए मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है सभी चीज़ों को। अब मैं इस बाउल को लिड से कवर कर लेती हूँ। पंद्रह मिनट के लिए हम इसे साइड पर रखेंगे। इसी दौरान हमें यहाँ पर मसाले के लिए पेस्ट करना है। तो मैंने यहाँ पर लिया है आधी नारियल, आप देख सकते हैं इसके ऊपर का ब्लैक साइड जो होता है मैंने उसे कट कर लिया है, यानी उसे पील कर लिया है। और एक चम्मच के करीब मैंने पोस्तक यानी पप्पी सीड लिया है। तो इन दोनों का हमें एक पेस्ट करना है। जिस जार पर मैंने प्याज को पेस्ट किया था उसी जार पर मैं डाल लेती हूँ नारियल को बड़े टुकड़ों में कट करके। इसी के साथ हमें यहाँ पर पप्पी सीड भी डाल लेना है और इनका हमें एक फाइन पेस्ट कर लेना है। तो देखिए मैंने पेस्ट कर लिया है। अब हमारा पंद्रह मिनट भी हो चुका है, तो कीमे का मिक्सचर भी तैयार है। अब मैं यहाँ पर कोफ्ता बना लेती हूँ। तो इस तरह से आपको कोफ्ता कर लेना है। आपको जितने बड़े साइज़ का कोफ्ता रखना है तो उसी हिसाब से आप यहाँ पर थोड़ा थोड़ा मिक्सचर लेके इस तरह से आपको कोफ्ता बना लेना है।
आप चाहें तो इसे ऐसे भी तलकर खा सकते हैं, आपका कोफ्ता बहुत ही डिलीशियस लगेगा खाने में। लेकिन आज मैं यहाँ पर Kofta Curry बना रही हूँ, तो इसलिए हमें यहाँ पर इसे पहले फ्राई करेंगे, उसके बाद हमें इसे मसाले में पकाना है। कोफ्ते के मिक्सचर में हमने जो तली हुई प्याज का दरदरा जो पेस्ट था, मैंने एक चम्मच के करीब ऐड किया है। उसका खुशबू बहुत ही अलग होता है। अगर हम इस तरह से कोफ्ता बनाते हैं, उसमें अगर fried Onion का पेस्ट डालते हैं तो हमारा कोफ्ता बहुत ही डिलीशियस लगता है खाने में। तो आप चाहें तो इसे ऐसे भी फ्राई करके खा सकते हैं। तो मैंने, आप देख सकते हैं हमारा कोफ्ता तैयार है फ्राई होने के लिए। तो चलिए चलते हैं गैस स्टोव की तरफ। स्टोव के हाई टू मीडियम फ्लेम पर मैंने कढ़ाई में तेल को अच्छी तरह से गर्म कर लिया है। अब मैं यहाँ पर एक एक करते हुए कोफ्ते को डाल लेती हूँ। जितना कढ़ाई में स्पेस हो उतनी ही आप यहाँ पर कोफ्ता ऐड करें, ज़्यादा ना डालें। अगर हम ज़्यादा डाल देंगे तो फ्राई होते वक्त वो टूटने लगेगा। तो हमें क्या करना है ना, सिर्फ तीन से चार मिनट के लिए हमें इसे फ्राई करना है हाई टू मीडियम फ्लेम पर, क्योंकि हमें इसे पूरी तरह से फ्राई नहीं करना है, हम इसे मसाले के साथ फिर पकाएंगे। तो इसलिए मैं इसे सिर्फ तीन से चार मिनट के लिए हाई टू मीडियम फ्लेम पर फ्राई करूँगी। तो आप देख सकते हैं मैं अब इसे तेल से छान कर निकाल लेती हूँ। तीन से चार मिनट हो चुका है। इसी तरह का बाकी, इसी तरह से बाकी के कोफ्ते भी हमें फ्राई कर लेना है। अगर हम यहाँ पर पूरी तरह से कोफ्ते को फ्राई कर लेंगे फिर मसाले के साथ पकाएंगे तो खाने में अच्छा नहीं लगेगा, कोफ्ता हार्ड हो जाएगा। तो इसलिए हमें पहले कोफ्ते को सिर्फ तीन से चार मिनट के लिए पकाना है। वो इसलिए ऊपर का जो लेयर होता है ना, उसका कलर हमें चेंज करना है, लेकिन अंदर जो है अभी बिल्कुल पूरी तरह से कच्चा होता है। इसे हम मसाले के साथ पकाएंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने सभी कोफ्ते को फ्राई कर लिया है। इसी तेल पर अब मैं कुछ खड़े मसाले डाल लेती हूँ। चार छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, छः से सात काली मिर्च, चार से पाँच लौंग। इन्हें हम थोड़ा सा चड़कने के लिए छोड़ देंगे। थोड़ी देर के बाद अब मैं यहाँ पर डाल लेती हूँ एक चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट। और अदरक लहसुन के पेस्ट को हम दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरह से भुनेंगे ताकि इसका कच्चा टेस्ट जो है वो निकल जाए। तीन से चार मिनट के लिए मैंने अदरक लहसुन को अच्छी तरह से भून लिया है। अब मैं यहाँ पर डाल लेती हूँ कुछ पाउडर मसाले। पाउडर मसालों में हमें चाहिए आधी छोटी चम्मच के करीब हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच के करीब Kashmiri लाल मिर्च पाउडर, इससे कलर बहुत ही अच्छा आएगा। दो छोटी चम्मच के करीब धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच के करीब जीरा पाउडर। इन सभी पाउडर मसालों को हम पहले सूखा भुनेंगे, पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। दो मिनट के लिए मैंने सभी पाउडर मसालों को भून लिया है। अब मैं यहाँ पर डाल लेती हूँ प्याज का पेस्ट। इसी के साथ हमें यहाँ पर नारियल और पप्पी सीड का पेस्ट भी डाल लेना है। थोड़ा सा जार में मैं पानी डालूंगी, तो पानी डाल के मैं यहाँ पर डाल दूंगी और इसे हमें अच्छी तरह से मसाले के साथ मिक्स कर लेना है। स्टोव का अब हमें फ्लेम जो है लो पर रखना है। लो फ्लेम पर हम इसे अच्छी तरह से भूनेंगे मसाले के पेस्ट के साथ और हमें इसे तब तक पकाना है जब तक मसालों से तेल ना छोड़ना स्टार्ट हो जाए। मसालों को भुनने के दौरान अब मैं यहाँ पर दो चम्मच के करीब फ्रेश दही को डाल लेती हूँ। दही को मैंने अच्छी तरह से फेंट लिया है और हमें फेंट कर ही यहाँ पर डालना है, नहीं तो हमारा मसाला जो है फट जाएगा। तो इसलिए हमें यहाँ पर फेंट कर अच्छी तरह से क्रीम की तरह बना लेना है दही को। उसके बाद हमें यहाँ पर मसाले में शामिल करना है। तो इसे मैं अच्छी तरह से मिक्स कर ली हूँ। अब मैं यहाँ पर डाल लेती हूँ एक चम्मच के करीब कसूरी मेथी, एक छोटी चम्मच के करीब Garam masala powder, इसी के साथ एक छोटी चम्मच के करीब नमक। नमक मैंने कोफ्ते में डाला हुआ है, अब मैं यहाँ पर मसाले के हिसाब से डाल रही हूँ। इसे मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी और इसे हम अच्छी तरह से भुनेंगे स्टोव के लो फ्लेम पर, जब तक मसाले का कलर पूरी तरह से चेंज ना हो जाए और तेल ना छोड़ना स्टार्ट हो जाए। अब आप देखिए मसाले का कलर पूरी तरह से चेंज हो चुका है, तेल भी छोड़ने लगा है। मैंने छः से सात मिनट के लिए स्टोव के लो फ्लेम पर इसे अच्छी तरह से भून लिया है। अब मैं यहाँ पर डाल लेती हूँ, हमने जो कोफ्ते को फ्राई करके रखा हुआ है उसे हमें यहाँ पर डाल लेना है। इसी के साथ हमें यहाँ पर हाफ ग्लास के करीब पानी डालना है, क्योंकि हमें कोफ्ते को अभी पकाना है बीस से पच्चीस मिनट के लिए। हमने कोफ्ते को सिर्फ फ्राई किया था तीन से चार मिनट के लिए हाई टू मीडियम फ्लेम पर, तो इसलिए हमें क्या है ना मसाले के साथ बीस से पच्चीस मिनट के लिए पकाना है। अब मैं यहाँ पर दो हरी मिर्च को डाल लेती हूँ और कढ़ाई को लिड से ढक देती हूँ। स्टोव के लो फ्लेम पर हम इसे छोड़ देंगे बीस से पच्चीस मिनट के लिए, लेकिन हमें हर पाँच मिनट में इसका लीड हटाकर इस तरह से चम्मच चलाते रहना है, नहीं तो मसाले जो है ना नीचे कढ़ाई में लगने का डर रहेगा। मसाला एक बार अगर जल जाए तो पूरी करी सालन का जो है ना करी का टेस्ट बदल जाएगा, बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। तो इसलिए हमें हर पाँच मिनट में इसका लीड हटाकर इस तरह से चम्मच चलाते रहना है। जितना ये पकते जाएगा मसाले के साथ मटन जो है कीमे कोफ्ता जो है वो अंदर से बहुत ही जूसी बनेगा और सॉफ्ट रहेगा खाने में। तो इसलिए मैंने इसे तीन से चार मिनट के लिए फ्राई किया था। अगर हम उसे पूरी तरह से फ्राई कर लेंगे तो मसाले को अपने अंदर अच्छी तरह से ऑब्जॉर्ब नहीं करेगा और खाने में बिल्कुल हार्ड हो जाएगा, तो अच्छा नहीं लगेगा। तो इसलिए हमें इस तरह से फ्राई, हल्का सा फ्राई करना है तीन से चार मिनट के लिए। उसके बाद मसाले के साथ बीस से पच्चीस मिनट के लिए पकाना है। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा Mutton Kofta Curry माशाल्लाह से बहुत ही डिलीशियस बना है, बनकर तैयार है। आप देखिए मसाले का कलर देखिए, मसाले का टेक्सचर देखिए कितना लाजवाब बना है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। आपका घर जो है इसकी खुशबू से महक उठेगा ये जब बन रहा होगा तो। तो आप इस रेसिपी को ट्राई करना मत भूलिएगा। आप इसे फर्स्ट टाइम भी बनाएंगे, आपका Mutton Kofta Curry बहुत ही लाजवाब बनेगा। सबसे आखिर में हरे धनिया को बारीक काट कर डाल लें, स्टोव को ऑफ कर दें। इसे आप गर्मा गर्म सर्व कीजिए, दाल चावल, खिचड़ी, खुश्का पुलाव या फिर नान रोटी चपाती के साथ आप इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार का लगेगा खाने में। तो फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को ट्राई करना मत भूलिएगा। बहुत ही सिंपल तरीके से इतनी मज़ेदार लाजवाब हमारा Mutton Kofta Curry बनकर तैयार होता है। मैं आप लोगों को इसे तोड़कर भी दिखाऊंगी कितना अंदर से जूसीला बना है, बिल्कुल भी हार्ड नहीं बनेगा, सॉफ्ट ही रहेगा। तो इस रेसिपी को ट्राई करना मत भूलिएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आज की Mutton Kofta Curry की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ में बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिए, उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर सबसे पहले पहुंचेगी, आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।